आज इस वीडियो में हम heatmap यूज़ करना सीखेंगे नए broadband connection को install करते टाइब अपनी atlwork application में लॉग इन करें इंस्टलेशन टास्क ओपन करें नीचे दिये गए तीन डॉट्स पर क्लिक करें और iowa options में से heatmap सेलेट करें वाइफाई coverage option पर क्लिक करें सब्सक्राइबर की details इंटर करें अगर वो automatically नहीं आती हैं तो example customer का नाम और customer का नमबर अब ok पर क्लिक करें और draw floor plan पर क्लिक करें plan draw करने के लिए हमारे पास कुछ options आएंगे rectangle, circle, line, freehand, color हम rectangle को यूज़ करें floor plan draw करने के लिए इस वीडियो में दो options यूज़ करें गए हैं floor plan draw करने के लिए पहला freehand दूसरा rectangle यह एक freehand floor plan है अब floor type select करें राउटर का wifi आउन करें राउटर का wifi आउन करें अब आप चलना शुरू करें और phone की screen पर टाप करते रहें floor plan बनाने के लिए एक label add करें अब आप चलना शुरू करें और phone की screen पर टाप करते रहें floor plan बनाने के लिए जैसे जैसे आप room change करें अलग-अलग label add करते रहें करते रहें आप वॉक टेस्ट पूरा होने के बाद Create Heat Map पे क्लिक करें अब पर Heat Map का Reading Status आएगा इसको डिस्मिस करें Save पर क्लिक करें Save करने पर Survey Report बन जाएगी दूसरा सर्वे करने के लिए Home बटन पर क्लिक करें दूसरे SSID पर सर्वे करने के लिए Connect Another SSID वाले Option पर क्लिक करें अब Create Floor Plan पर क्लिक करें सब्सक्राइबर की Details एंटर करें अगर वो Automatically नहीं आती है तो Draw Floor Plan पर क्लिक करें Drawing Options सेलेक्ट करें Floor Plan पर क्लिक करें जितनी बार भी आप Floor Plan पर क्लिक करें Modem Location सेलेक्ट करना ना भूलें Wi-Fi बटन पर क्लिक करके Modem को स्क्रीन पर ऐसी जगा पर प्लेस करें जो घर या आपके Floor Plan से मिलती हो Floor सेलेक्ट करें और Walk Test स्टार्ट करें Walk Test के टाइम कम से कम एक लेबल सेलेक्ट करना जरूरी है आगे बढ़ने के लिए Create Heat Map पर क्लिक करें Save पर क्लिक करें अगर आपको Poor Coverage मिलती है तो Customer को Inform करें इसको Resolve करने के लिए Modem Location चेंज करें और Heat Map Test दुबारा करें या फिर Customer को Mesh Solution के बारे में बताएं OK पर क्लिक करें, Survey Report पर जाने के लिए अगर Customer Modem Location चेंज कर ले के लिए मान जाता है तो Modem Location चेंज करें और Heat Map Test दुबारा करें Heat Map टेस्ट करने के लिए पूरा Process रिपीट करें करेंज करेंज करें करेंज करेंज करें या पर ठीड़ॉक हो झाल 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 अब आपको सारे टेस्ट रिजल्ट नजर आएंगे अब आपको सारे टेस्ट रिजल्ट में से जो सबसे अच्छा टेस्ट रिजल्ट हो उसे सेलेट करें और इंस्टलेशन स्टार्ट करें टेस्ट रिजल्ट अप्लोड करने के लिए सब्मिट पर क्लिक करें